Self confidence एक ऐसी क्वालिटी है जिसे बेसिक क्वालिटी कहा जाना चाहिए, क्योंकि ये क्वालिटी हर पर्सन में हर उम्र में बनी रहनी चाहिए। ये ऐसी फीलिंग होती है जो आपको खुद पर ट्रस्ट करने के लिए एनकरेज करती है और ये सेल्फ कॉन्फिडेंस आपको लाइफ में सक्सेस भी दिलाता है। सेल्फ कॉन्फिडेंस हर उम्र और हर ऑक्यूपेशन के पर्सन के लिए जरूरी है, फिर चाहे वो स्कूल गोइंग किड हो, होम मेकर हो या फिर IT expert हो। ये सेल्फ कॉन्फिडेंस सबकी पर्सनैलिटी का एक एसेंशियल पार्ट है। लेकिन अगर आप खुद में सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी महसूस करते हैं जिसकी वजह से आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, तो कोई बात नहीं, हम आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट करने में जरूर हेल्प करेंगे। और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह से अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज कर सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना ताकि आप भी सेल्फ कॉन्फिडेंट हो सकें। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले आपको यह बताते हैं कि सेल्फ कॉन्फिडेंस रखने से क्या बेनिफिट्स होते हैं, यानी सेल्फ कॉन्फिडेंस जरूरी क्यों है। अगर आप सेल्फ कॉन्फिडेंट होंगे तो आपकी लाइफ में स्ट्रेस और एंग्जाइटी बहुत कम हो जाएगी, आप हैप्पी और लाइट फील करने लगेंगे, आपको अपनी वैल्यू समझना इजी हो जाएगा, पीस ऑफ माइंड भी मिलेगा और लाइफ के हर एरिया में सक्सेसफुल हो जाएंगे। लेकिन बेनिफिट्स जानने के बाद इस प्रॉब्लम के बारे में भी जानना जरूरी है कि सेल्फ कॉन्फिडेंस को कम करने वाले फैक्टर्स कौन कौन से होते हैं। आइए जानते हैं। आपका नेगेटिव एनवायरनमेंट, जहां आपको ज्यादा क्रिटिसाइज किया जाता हो, हमेशा यही सोचते रहना कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, ओवर थिंकिंग करना, खुद को दूसरों से कंपेयर करना, क्रिटिसिज्म से डरना और अपनी इमेज को लेकर ओवर प्रोटेक्टिव होना। तो दोस्तों आप इनमें से वो पॉइंट्स चूज कर लो जिससे आप रिलेट करते हो, क्योंकि वीडियो में हम आपको इन सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन देने वाले हैं। तो नंबर 1 है अपनी ग्रूमिंग कीजिए। वैसे तो हम सब तैयार होते ही हैं, लेकिन अगर सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाना है तो अपनी फिजिकल अपीयरेंस को भी इग्नोर नहीं किया जा सकता। इसीलिए हर दिन अच्छे से तैयार होना, अपने पसंद के कपड़े पहनना, ये सब सेल्फ कॉन्फिडेंस को बूस्ट करता है। नंबर 2 है सेल्फ इमेज को चेंज करें। आप अपने बारे में क्या सोचते हैं ये आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को सबसे ज्यादा अफेक्ट करता है। हो सकता है लोगों के नेगेटिव कमेंट्स या पास्ट एक्सपीरियंस से आपने खुद को लूजर बना रखा हो, तो ऐसी सेल्फ इमेज में आपका कॉन्फिडेंस डाउन होगा ही। इसीलिए अपनी इमेज को एक पॉजिटिव वे में इमेजिन कीजिए। नंबर 3 है अपना कंपैरिजन करना बंद करें। अगर आप सामने वाले से एकेडमिक्स में, लुक्स में, सैलरी में और ऐसे ही बहुत सारे पॉइंट्स पर कंपैरिजन करते हो तो आप कभी कॉन्फिडेंट नहीं हो पाओगे। इससे बेहतर तो आप खुद पर फोकस करें, खुद को पसंद करें, तभी आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। नंबर 4 पर है अपने लिए पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करें। सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए पॉजिटिव सोच रखना तो जरूरी होता ही है, साथ ही साथ आसपास का माहौल भी पॉजिटिव होना जरूरी हो जाता है।
तो आप ऐसे लोगों के साथ ना बैठें जो आपको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करते हो, जो सिर्फ आपकी कमियों के बारे में बात करते हो और आपका मजाक उड़ाते हो। इससे बेहतर आप पॉजिटिव लोगों के साथ रहें। नंबर 5 है, आपको पॉजिटिव सेल्फ टॉक की जरूरत है। जी हाँ, किसी भी काम को कल परसों पर टालना और नया टास्क आते ही एकदम से घबरा जाना आपको छोड़ना होगा। इसके लिए आपको खुद से ये सब कहना बंद करना होगा कि मुझसे नहीं होगा यार, मैं कुछ भी ढंग से नहीं कर सकता, मैं फेल हो जाऊंगा। ये सब कहना बिल्कुल बंद करना होगा। इन सब की बजाय खुद से कहिए कि मैं ये कर सकता हूं, मैं अपना बेस्ट दूंगा, मुझे कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो ऐसा करके आप खुद में ट्रस्ट डेवलप कर लेंगे। नंबर 6 पर है, आपको अपनी बॉडी का ख्याल भी रखना होगा। कॉन्फिडेंस केवल माइंड से रिलेटेड नहीं होता है, बल्कि बॉडी का भी इसमें बहुत बड़ा हाथ होता है। इसीलिए अगर आप अपनी बॉडी को हेल्दी रखेंगे तो कॉन्फिडेंट फील करेंगे। हेल्दी फूड लीजिए और सही ईटिंग हैबिट्स को फॉलो कीजिए ताकि आप डल और टायर्ड फील करने की बजाय एनर्जेटिक फील करें। इन 6 पॉइंट्स के अलावा और भी छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को बूस्ट कर सकते हैं, जैसे एक्सरसाइज करना, मेडिटेशन करना। आप अगर अच्छी नींद लेंगे तो भी कॉन्फिडेंट फील करेंगे। अपने नेचर को पोलाइट बनाइए, अपनी बॉडी लैंग्वेज पर काम कीजिए, नई नई नॉलेज लेने के लिए माइंड को ओपन रखिए। तो दोस्तों, इन पॉइंट्स को ध्यान में रखकर और फॉलो करके आप अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को बहुत आसानी से बूस्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हमने अपना इंस्टाग्राम पेज बना रखा है @motivationaltrader2022, इसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं आप लोगों से मिलता हूं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।